हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Kumar hero sir और आज से मैं आप सब लोगों के लिए एक स्पेशल सीरीज स्टार्ट करने वाला हूं और वो है class 12th maths के जितने भी इंपॉर्टेंट चैप्टर है उन सभी का स्पेशल Formula का ये वीडियो होगा। और जो भी class 12th वाले स्टूडेंट्स हैं और दो 2023 में अगर एग्जाम देने वाले हैं तो उन सब के लिए ये वीडियो बहुत ही ज्यादा फायदेमंद साबित होने वाला है और ये सीरीज भी आपको इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। तो जैसा कि आपको पता है कि अब आप लोगों के सामने बहुत ही कम समय का समय रह गया, यानी कि आपके पास एक महीने का समय है और इस एक महीना में बस आपको करना क्या है, रिवीजन। यानी रिवीजन आप जितना करिएगा ज्यादा उतना नंबर आपको आएगा ज्यादा। और जैसा कि आपको यह भी पता है कि इस बार भी आप लोगों से 100 गो ऑब्जेक्टिव जो है सवाल 2023 में भी आप लोगों से मैथ्स में पूछा जाएगा, जिससे कि आपको पता है कि डायरेक्ट Formula से भी बहुत सारा सवाल जो है आपको देखने को मिलता है। तो इसलिए मैं आप लोगों के लिए एकदम स्टार्टिंग से आपको बताऊंगा, पहला चैप्टर से, यानी जितने भी चैप्टर सबके इंपॉर्टेंट Formula मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो बस आपको करना क्या है, शुरू से लेकर अंत तक देखना है, समझना है और आपको याद रखना। और हाँ, हम आपको ऐसा तरीका से बताएंगे और ऐसे पॉइंट को नोट करवाएंगे और ज्यादा उस पर हाईलाइट बताएंगे जिससे कि आपको याद भी हो जाए और कौन-कौन सा क्वेश्चन जो है ज्यादा पूछा जाता है यह भी हम आपको बताते चलेंगे। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं। ये सीरीज का पहला वीडियो है, यानी कि पहला जो पार्ट है इसमें आज हम आपको बताएंगे रिलेशन एंड फंक्शन। ठीक है, तो जैसा कि आपको पता है रिलेशन फंक्शंस में ऑब्जेक्टिव जो है 3 से 4 को सवाल पूछा जाता है और कहां से पूछा जाता है, कौन सा Formula से, यह भी हम आपको बताएंगे। तो बस आपको करना क्या है, वीडियो को एक बार जल्दी से लाइक कर देना है, एक बार शेयर कर देना है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें, छोटा सा जानकारी आपको पहले से पता होना चाहिए सेट्स यानी समुच्चय के बारे में। तो समुच्चय एकदम छोटा सा बात से बताते हैं कि समुच्चय क्या होता है। तो well defined collection of objects यानी वस्तुओं के सुपरिभाषित संग्रह को कहा जाता है। तो ये इतना हम लोग को डिटेल्स इलेवेंथ में नहीं जाना है, बस हम आपको यह समझाते हैं कि सेट्स को हम लोग मिडिल ब्रैकेट से इस तरह से लिखते हैं और कुछ एलिमेंट्स जो होता है वो सारे डिस्टिंक्ट एलिमेंट होता है, यानी एक एलिमेंट को एक ही बार लिखना है कॉमा के रूप में इस तरह से। और या ऐसे जैसे वॉवेल्स है ए ई आई ओ यू इस तरह से हम लिखेंगे तो ये सब सेट है। ठीक है, ये सेट है। और इस तरह से भी आपको लिख सकते हैं x such that x belongs to N, यानी एन मतलब नेचुरल नंबर, एक्स बराबर एन स्क्वायर। इसका मतलब हुआ कि एक्स का मान आपको नेचुरल नंबर रखना है, जैसे यहाँ पर एन का मान 1 रखेंगे, 2 रखेंगे, 3 रखेंगे, तो इस तरह से आपका बनेगा। क्या बनेगा, 1 के स्क्वायर, 2 के स्क्वायर, 3 के स्क्वायर, डॉट डॉट डॉट, इस तरह से आगे जाते रहेगा, क्योंकि नेचुरल नंबर आपको पता है कि बहुत सारा होता है जिसको आप काउंट नहीं कर सकते हैं। तो ये छोटा सा जानकारी अभी हम आपको बताते हैं कि सेट को लिखते कैसे हैं। मिडिल ब्रैकेट में सारे एलिमेंट को कॉमा के रूप में डिफरेंट कर देते हैं। ठीक है, खास करके ऐसे आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद आता है सबसेट, यानी कि उपसमुच्चय जिसको बोलते हैं। ठीक है, तो उपसमुच्चय का साइन पहले आप जान लीजिए, क्योंकि आपको साइन पहले से तो पता ही होगा, पहले से आप अगर इलेवेंथ क्लास पर होंगे तो आपको ये सब देखने को मिला होगा। ये जो है यू के तरह इस उल्टा ऐसे, तो इसको हम लोग सबसेट बोलते हैं। ठीक है, यानी उपसमुच्चय बोलते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है ए सबसेट बी, तो ए सबसेट बी कब होता है या ए सबसेट किसे कहते हैं समझ लीजिएगा।
आ, पहला मान लीजिए एक सेट है एक दो तीन चार और दूसरा है एक दो तीन चार पांच। अगर पहले में जितने भी एलिमेंट है अगर दूसरा में मिल जाए, पहला में जो भी एलिमेंट है सारा के सारा अगर दूसरा में मिल जाता है, जैसे देखिए एक दो तीन चार, एक दो तीन चार इसमें मिल रहा है, तब हम उसको बोलते हैं कि ए सबसेट बी है। लेकिन यही हम बी सबसेट ए नहीं कह सकते हैं क्योंकि बी का जो भी एलिमेंट है वो ए में नहीं मिलता है। तो यहां पर हम लिख दिया, इसलिए बी जो है नॉट सबसेट. नॉट सबसेट का मतलब इसको इस तरह से हम काट देते हैं, ठीक है। तो बस छोटा सा जानकारी अभी हम आपको दिए हैं। सेट मतलब मिडिल ब्रैकेट में सारे एलिमेंट्स को डिस्टिंक्ट करके लिख दिया जाएगा, एक एलिमेंट को एक ही बार लिखा जाएगा, ठीक है। और सबसेट मतलब पहला का जो भी एलिमेंट्स है दूसरा में मिल जाए तो उसको हम सबसेट बोलते हैं। ये बात तो आपको समझ में आ गया होगा। इसमें आप नोट याद रखिएगा, और हाँ जहां पर हम आपको नोट बताएंगे वो जरूर याद रखिएगा क्योंकि नोट से ही आपका एक नंबर का सवाल बनेगा, इसलिए आपको नोट करके ही हम आपको याद करवाएंगे, ठीक है। जैसे देखिए यहां से सवाल एक बार बनता है, एक बार पूछा भी गया था कि देखिए ये पहले आप जान लीजिए कि ए बराबर अगर कोई सेट दिया गया है दो तीन चार, तो यानी कि आप समझ सकते हैं कि नंबर ऑफ ए बराबर तीन, यानी तीन गो एलिमेंट है। अगर बी बराबर एक बी है, इसमें कई गो एलिमेंट है, तो इसको बोलते हैं नंबर ऑफ बी, ऐसे एन बी यानी नंबर ऑफ बी दो गो है। और आपसे जैसे एक formula आपसे पूछ दिया जाए, जैसे ये समझिए कि नंबर ऑफ ए बराबर मान लीजिए एम है, मतलब पहला सेट में एम गो एलिमेंट है, तो अगर आपसे पूछे कि नंबर ऑफ सबसेट क्या होगा, ये सवाल पूछा जाता है। ध्यान से देखिएगा कि उप समुच्चय की संख्या अगर आपसे पूछे तो दो के पावर एम, ये याद रखिएगा दो के पावर एम। जैसे जितने भी एलिमेंट है, जैसे अगर हम आपसे पूछे कि अगर कोई सेट दिया हुआ है इस तरह से एक दो तीन, ठीक है, और आपसे पूछे कि इसमें कितने सबसेट बन सकते हैं, तो बस आपको करना क्या है, दो के पावर एम, यानी दो के पावर सोच लीजिए तीन गो एलिमेंट है तो दो के पावर तीन, यानी कि आठ गो टोटल एलिमेंट्स आएगा, यानी कि सबसेट आएगा। अगर यही चार गो एलिमेंट होता है तो दो के पावर चार, पांच गो एलिमेंट होता है तो दो के पावर पांच। तो आपको बस याद क्या रखना है, दो के पावर एम। बात समझ में आ गया। तो ये सबसेट की संख्या अगर आपसे पूछे तो ये formula याद रखिएगा। उसके बाद आता है, अब हम आपको बताते हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट यानी कि कार्तीय गुना। यहां से आपका एक सवाल बनता है, ध्यान से देखिएगा कि ए क्रॉस बी को कार्तीय गुना को लिखते कैसे समझिएगा। एक पेयर होता है, पेयर मतलब जोड़ा होता है, एक्स कॉमा वाई इस तरह से, और जहां पर ये जो कॉमा के पहले एक्स है ना, एक्स ए, ए सेट से लाते हैं, मतलब आपके पास दो गो सेट दिया हुआ रहेगा, ए सेट और एगो बी सेट। तो कॉमा के पहले यानी एक्स जो लाएंगे वो ए सेट से लाएंगे और ये वाई है और वाई जो लाएंगे वो बी सेट से लाएंगे, ठीक है। जैसे यहां पर आपको पेयर बनाना है तो इसमें आपको एगो भी, पहले इस बात को समझ लीजिए कि यहां से आपको ये, ये जो सवाल, ये जो आपको नोट दिखाई दे रहा है ये पूछा गया सवाल है। कैसे पूछा गया था कि number of A cross B यानी ए क्रॉस बी में कितने एलिमेंट होगा ये पूछा गया था। तो आपको याद रखना है number of A into number of B, यानी ए में जितना एलिमेंट हो बी में जितना एलिमेंट हो दोनों को गुना कर दीजिए, उतना ही ए क्रॉस बी में एलिमेंट आएगा। अब हम आपको थोड़ा सा यह भी बता देते कि ए क्रॉस बी निकालते कैसे है। तो ए बराबर एक सेट है, देखिए ए बी, बी बराबर एक सेट है एक दो, और इसको गुना अगर करे, क्रॉस गुना करे, यानी कि एक एक कार्तीय गुना निकाले तो आप ऐसे निकालेगा ए में एक से तो ए कॉमा एक, फिर ए में दो से तो ऐसे लिखेगा ए कॉमा दो, फिर बी को उठाइएगा बी के साथ वन तो बी कॉमा वन, और बी के साथ दो तो बी कॉमा दो, तो ये आपका ए क्रॉस बी बनता है। और इसी में सवाल कहां बनता है, ये डायरेक्ट आपसे पूछा जाता है, ये नोट वाला आप जरूर याद रखेंगे कि अगर ए में दो गो एलिमेंट है और बी में दो गो एलिमेंट है तो बताइए ए क्रॉस बी में कितना एलिमेंट है, तो आपसे दो गुने दो डायरेक्ट आप ये दो गुने दो कर सकते हैं, यानी चार गो एलिमेंट आएगा। ऐसा भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें दो गो एलिमेंट था, इसमें भी दो गो एलिमेंट था, तो टोटल क्या आएगा, गुना करके चार गो एलिमेंट आया, ठीक है। तो ये आपसे नंबर ऑफ सबसेट पूछ सकता है। इसमें आपको यहां से नंबर ऑफ सबसेट एक और पूछता है, यहां पर आप याद रखिएगा, ये जो है नोट्स में याद रखिए, नोटे आपको ज्यादा खास करके ध्यान देना, ठीक है। एक दो नंबर ऐसे जो लिखा हुआ होगा वो formula होगा, लेकिन नोट वाला काम आपको ज्यादा मिलेगा। नंबर ऑफ सबसेट आपसे पूछता है कि ए क्रॉस बी में कितने सबसेट बन सकते हैं, यानी कि उपसमुच्चयों की संख्या आपसे पूछेगा। तो सपोज कीजिए कि पहला जो सेट है उसमें पी गो एलिमेंट है, दूसरा जो सेट है वो क्यू गो एलिमेंट है, तो number of subset of A cross B यानी ए क्रॉस बी में उपसमुच्चयों की संख्या बराबर होगा दो के पावर पी गुना क्यू। यानी कि आपको करना क्या है, पहले number of A cross B निकाल लेना है। नंबर ऑफ ए मतलब ए पी और क्यू में गुना कर दिए तो पी क्यू आ गया, और बस दो के पावर आपको ये मतलब जो गुना करके आएगा वही लगा दीजिएगा। सोचिए, आपसे एक छोटा सा सवाल भी आपको हम बता दें, जैसे अगर मान लीजिए कि ए बराबर सेट होता एक दो तीन ऐसे करके, और बी बराबर एक सेट होता एक चार पांच, ठीक है, और छह, और आपसे पूछा जाता कि बताइए कि ए क्रॉस बी में ए क्रॉस बी में कितने उपसमुच्चय बन सकते हैं, तो आपको करना क्या, formula याद रखना है, दो के पावर क्या लगाना है, इसमें जो एलिमेंट है और इसमें जो एलिमेंट है गुना कर देना है। तो इसमें चार गो और इसमें तीन गो, तो चार तिहाई कितना बारह, यानी दो के पावर बारह आप लोगों का उपसमुच्चयों की संख्या बनेगी। क्या आपको यहां तक बात समझ में आ गया? अब बढ़ाते हैं हम आगे, देखिएगा उसके बाद आता है रिलेशंस। थोड़ा सा समझिए रिलेशंस क्या है, तो रिलेशन होता क्या है समझिएगा, subset of A cross B. Relation है क्या, एक लाइन में आप याद रखिएगा कि ए क्रॉस बी का एक उपसमुच्चय होता है। तो यहां पर आपको ये याद रखना है ए क्रॉस बी का उपसमुच्चय होता है। इसको लिखते हैं ऐसे आर सबसेट, इसको अभी जस्ट बताए थे आपको, क्या पढ़ते हैं इसको, सबसेट पढ़ते हैं, ऐसे लिखे हुए को सबसेट बोलते हैं। A cross B, A cross B मतलब ए और बी का कार्तीय गुना, जो ए से बी में संबंध कहलाता है। जहां पर याद रखना है ए को क्या बोलते हैं तो डोमेन यानी कि प्रांत, और बी को क्या बोलते हैं तो कोडोमेन यानी कि सप्रांत। अब नोट में एगो बात याद रखिए कि अगर मान लीजिए x कॉमा वाई अगर रिलेशन है आर से, मतलब बिलोंग करता है आर में, इसका मतलब क्या हुआ कि x जो है वो रिलेट है किससे, y से, यानी एक x रिलेटेड टू y ऐसे बोलते हैं। जैसे एक छोटा सा सवाल भी हम आपको इसमें बता देते हैं, ये सब पूछता नहीं है लेकिन आपको यहाँ पर छोटा सा जानकारी कि अगर मान लीजिए कोई ये सेट है, ठीक है, आ, कैसा रिलेशन है, यानी कि कोई रिलेशन इस तरह से परिभाषित किया गया है, और इसमें अगर आपसे पूछे कि इसका डोमेन क्या होगा, इसका रेंज क्या होगा, तो डोमेन कहने का मतलब क्या होता है, कॉमा के जो पहले आपको नजर आ रहा है उसको डोमेन बोलते हैं, और कॉमा के जो बाद में इसमें नजर आ रहा है उसको रेंज बोलते हैं। तो देखिए कॉमा के पहले ए है, ए है, बी है और बी है, यानी कि दो बार ए है, दो बार बी है, तो आपको दो बार सेट में नहीं लिखना है, एक ही बार लिखना है, यानी ए कॉमा बी आपको ऐसे लिख देना। रेंज अगर कहे तो कॉमा के बाद तो एक है, दो है, एक है, दो है, यानी कि एक और दो ही है, दो, दो बार एलिमेंट को नहीं लिखना है। शुरू में ही हम आपको बता दिए हैं सेट में कि एक एलिमेंट को एक ही बार लिखना है, ठीक है। अब इसमें नोट, यहां से आपका एक नंबर फिर बनता है, ध्यान से देखिएगा, नोट ही आपको ज्यादा ध्यान देना है। नोट नंबर एक कि नंबर ऑफ ए अगर पी गो एलिमेंट है, मतलब ए में पी गो एलिमेंट है, बी में क्यू गो एलिमेंट है, ठीक है, और आपसे पूछे number of relations from A to B, यानी संबंधों की संख्या, ये सब खास करके ऑब्जेक्टिव सवाल आपसे पूछता है और नोट वाला आप जरूर याद रखेंगे कि संबंधों की संख्या पूछे तो आपको याद रखना है दो के पावर पी क्यू। और दो के पावर पी क्यू तो तनका देर पहले भी आपको बताए थे, लेकिन हम आपको बताए थे जितना सबसेट बनता है उतना ही रिलेशन बनता है, क्योंकि हम आपको यहां पर शुरू में ही बता दिए रिलेशन है क्या, तो वो सबसेट है किसका, ए क्रॉस बी का। तो अगर आपसे रिलेशन पूछे तो भी आपको याद रखना है दो के पावर पी क्यू, और अगर उपसमुच्चयों की संख्या पूछे तो भी याद रखना है दो के पावर पी क्यू। अब जैसे एक छोटा सा सवाल यहां पर देखिए, ए बराबर एक सेट दिया गया है एक दो तीन, बी बराबर सेट है तीन चार पांच छह, और आपसे पूछा number of relations from A to B, तो ए से बी में संबंधों की संख्या क्या होगा, तो दो के पावर पी क्यू, तो ये formula हो गया। इसका आंसर जल्दी से कमेंट कर दीजिए तो कितना आएगा, तो आपको याद रखना है दो के पावर पी क्यू, मतलब इसमें जो एलिमेंट है और इसमें जो एलिमेंट है दोनों को गुना कर देना है। तो ये देखिए इसमें चार गो एलिमेंट, इसमें तीन गो एलिमेंट, तो चार तीन बारह, यानी दो के पावर बारह आप लोगों का आंसर आएगा। तो सबसेट अगर पूछे तो भी आपको ये याद रखना है, और रिलेशंस की संख्या पूछे तो भी याद रखना है। और हाँ, ये रिलेशंस की संख्या जरूर पूछता है एग्जाम में, और मॉडल सेट में भी आपको एक सवाल देखने को मिला था ये वाला, ठीक है। अब हम आपको बताते हैं, यहां पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा टाइप्स ऑफ रिलेशंस के बारे में, यानी संबंधों के प्रकार। संबंधों के प्रकार से भी एक सवाल कभी-कभी पूछ देता है, ध्यान से देखिए। पहला है एम्प्टी रिलेशन, ठीक है। एम्प्टी रिलेशन मतलब रिक्त समुच्चय। तो आर बराबर आर कोई रिलेशन है जो फाइव एक को एलिमेंट ना हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एम्प्टी रिलेशन। और यूनिवर्सल रिलेशन क्या होता है, तो जो ए क्रॉस ए, देखिए यहां आपको याद रखना है सेट ए से सेट ए में रिलेशन हम बना रहे हैं, किससे किसमें, ए से ए में, इसलिए हम ए क्रॉस ए लिखते हैं। अगर ए से बी में रहे तो आप याद रखेंगे ए क्रॉस उसको बी बोलते हैं। तो यहां पर याद रखिए आर बराबर फाइव को एम्प्टी रिलेशन, और यूनिवर्सल रिलेशन किसको बोलते हैं, ए क्रॉस ए, जितने भी ए क्रॉस ए में एलिमेंट होगा सारा एलिमेंट अगर सबसेट आर मतलब रिलेशन आर ले लिया तो समझिएगा वो यूनिवर्सल रिलेशन, यानी सबसे बड़ा वाला, ठीक है। और एम्प्टी मतलब एक को नहीं। और यहां जो आपको तीन नंबर दिखाई दे रहा है रिफ्लेक्सिव, ये याद रखना रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव मतलब स्वतुल, और उसके बाद है सिमेट्रिक यानी कि सममित, उसके बाद है ट्रांजिटिव यानी कि संक्रामक। ये तीनों में से एक हो कभी उस पहले के आ, कुछ एक दो तीन साल पहले सवाल जो है इस तीनों से ज्यादा पूछा जाता था, लेकिन अभी नहीं पूछा जा रहा, लेकिन हो सकता है कभी पूछ दे तो आपको जानकारी होना चाहिए। रिफ्लेक्सिव मतलब स्वतुल कब होता है, A comma A belongs to R, ऐसा कोई रिलेशन आपको दिखाई देगा जिसमें कि हूबहू एलिमेंट हो, जैसे एक कॉमा एक ऐसे, दो कॉमा दो वाला होना चाहिए, तीन कॉमा तीन, जो भी ए से रिलेट मतलब कोई एक सेट है उसमें जो भी एलिमेंट होगा उस सब का हूबहू होना चाहिए, एक कॉमा एक, दो कॉमा दो, तीन कॉमा तीन, ऐसे करके, तब उसको हम रिफ्लेक्सिव बोलेंगे। और सिमेट्रिक कब बोलेंगे, जैसे ए कॉमा बी अगर मान लीजिए उसमें है, जैसे ऐसा समझने का प्रयास करिएगा, एक कॉमा दो उसमें है, कोई रिलेशन है जिसमें एक कॉमा दो है, तो इसका उल्टा भी रहना चाहिए। देखिए बी कॉमा बी ए उसमें रहना चाहिए, तब हम उसको सिमेट्रिक बोलेंगे। ये सब उदाहरण पर भी हम आपको क्वेश्चन जब बताएंगे उस टाइम आपको ज्यादा समझ में आएगा। फिलहाल आपको याद रखना है कि रिफ्लेक्सिव कब होता है, जब हूबहू सारा एलिमेंट का रहे, और सिमेट्रिक कब होगा, जब उसका उल्टा एलिमेंट भी रहे, कोई एलिमेंट है और उसका उल्टा भी है तो उसको सिमेट्रिक बोलेंगे। ट्रांजिटिव कब बोलते हैं, जैसे ए रिलेट किया बी से और बी रिलेट किया ए से, तो आपको ए रिलेट होना चाहिए किससे, सी से। कहने का मतलब एक कॉमा दो मिला, फिर दो कॉमा तीन मिला, तो आप बताइए क्या मिलना चाहिए, एक कॉमा तीन भी इसमें मिलना चाहिए। कहने का मतलब कोई ऐसा रिलेशन हो जिसमें एक कॉमा दो आपको दिखाई दे रहा है, दो कॉमा तीन दिखाई दे रहा है, तो यानी एक कॉमा तीन भी उसमें दिखाई देना चाहिए, तब हम उसको ट्रांजिटिव बोलते हैं। क्वेश्चन बताएंगे उस टाइम आपको ज्यादा समझ में आएगा, बस आपको ये तीनों याद रखना है। हूबहू मिले तो रिफ्लेक्सिव, अगर उल्टा भी मिले तो सिमेट्रिक, और ट्रांजिटिव मतलब ए मिले बी से, बी मिले सी से, तो ए भी मिलना चाहिए सी से। इसको ऐसे देहाती भाषा में याद रखिएगा, कोई भी अपने आप का भाई होता है तो रिफ्लेक्सिव। अगर हम आपके मतलब दो गो भाई है, राम श्याम का भाई है, तो श्याम किसका है, राम का भाई होगा ही होगा, तो उसको ट्रांस सिमेट्रिक। और अगर ए बी का भाई है, बी सी का भाई है, तो ए को सी का भाई कहा जाएगा ही निश्चित रूप से। ये बात था। अब हम आपको आगे ले चलते हैं। देखिए इसमें आपको याद रखना है, यहाँ से सवाल नहीं पूछता लेकिन थोड़ा सा जानकारी के लिए बता देते हैं। इक्वालेंस रिलेशन यानी तुल्यता संबंध। तुल्यता कब होगा याद रखिएगा, जब वो रिफ्लेक्सिव भी हो, सिमेट्रिक भी हो और ट्रांजिटिव भी हो, यानी कि तीनों होना चाहिए, स्वतुल्य भी हो, सममित भी हो और संक्रामक भी हो। ठीक है, याद रखिएगा स्वतुल्य भी होना चाहिए, सममित भी होना चाहिए और संक्रामक, तीनों होगा तब हम उसको इक्वालेंस रिलेशन यानी तुल्यता संबंध बोलते हैं। अब आते हैं फंक्शन यानी कि फलन में। तो देखिएगा फलन आप लोगों का छठा है, formula नंबर छठा, फंक्शन यानी कि फलन। फलन होता क्या है पहले इसके बारे में समझते हैं। देखिएगा फंक्शन समझते हैं। देखिए फंक्शन क्या होता है, एफ इज, देखिए ये थोड़ा सा आप समझ लीजिए, क्लास इलेवेंथ में भी आप पढ़े होंगे फंक्शंस के बारे में, थोड़ा सा यहाँ जान लीजिए। पहले का जो भी एलिमेंट है उस सब का इमेज एक बी में एक वो इमेज बनना चाहिए, ओनली वन इमेज भी इन बी। जैसे देखिए F is a function from A to B, इसको पहले लिखते कैसे ये सब जानकारी ले लीजिए। एफ फंक्शन है such that A to B इसको बोलते हैं। जैसे इसमें जो भी एलिमेंट है यहाँ पर देखिए ये सेट है और एक सेट बी है, तो इसमें जो भी एलिमेंट है उस सब का एक वो इमेज बनना चाहिए, किसमें, राइट साइड में, मतलब बी में एक इमेज। जैसे देखिए ए, ए का एक इमेज ही बना रहा है, बी का एक इमेज बना रहा है, अगर एक इमेज बनाता है तब हम उसको फंक्शन बोलते हैं। और जैसे इस बात को ऐसे समझ लीजिएगा, कि x कॉमा वाई अगर बिलोंग करता है फंक्शन में, इसका मतलब x रखेंगे इस फंक्शन में तो हमें क्या निकलेगा, y, यानी x रखे हैं तो निकला क्या है, y। तो ये होता है फंक्शन में। इसमें कुछ उदाहरण बताएंगे ना तो वो आपको ज्यादा समझ में आएगा। फिलहाल हम आपको याद क्या रखना है वो बताते हैं। जहां पर देखिए कॉमा के पहले अगर कोई फंक्शन है उसमें दिए हुए, तो कॉमा के पहले वाला को डोमेन यानी कि प्रांत बोलेंगे, कॉमा के बाद वाला को रेंज यानी कि परिसर बोलेंगे। तो कॉमा के बाद यहाँ वाई है और कॉमा के पहले यहाँ एक्स है, इसीलिए एक्स को हम लोग डोमेन बोलते हैं और वाई को हम लोग रेंज यानी कि परिसर बोलते हैं। ठीक है, अब इसमें एक छोटा सा बात याद रखिएगा, कहां से यहां गौर से देखिएगा, नोट नंबर में, नोट पर आपको ज्यादा खास करके ध्यान देना है कि ए बराबर कोई एगो सेट है जिसमें कि कई गो एलिमेंट है, एक दो तीन डॉट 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 एन, यानी टोटल एन गो एलिमेंट है इसमें। ठीक है, इसलिए यहां पर हम लिख दिए हैं कि नंबर ऑफ ए बराबर एन, और बी एक सेट है जिसमें एक दो तीन डॉट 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 एम है, यानी कि नंबर ऑफ बी जो है वह एम गो एलिमेंट है। कै गो एलिमेंट है, एम गो। और हाँ, यहां से मॉडल सेट में भी आपको सवाल पूछा गया था कि number of functions from A to B, A से बी में संबंधों की नहीं बल्कि फलनों की संख्या पूछे। देखिए तनका देर पहले हम आपको बताए थे कि फल संबंधों की संख्या, तो संबंध की संख्या में बताए थे दो के पावर पी क्यू, ऐसे करके, याद है। और यहां पर क्या है, फलन की जब संख्या पूछे तो वो formula आप मत लगाइएगा। यहां पर समझिए दो गो जो सेट दिए हुए रहेगा आपको गौर से देखना है। अगर देखिए ए से बी में अगर संबंध पूछे, फलन पूछे, तो आपको ऐसे याद रखना है नंबर ऑफ बी पर पावर नंबर ऑफ ए, यानी नंबर ऑफ बी कहने का मतलब बाद वाला जो सेट होगा उसमें जय गो एलिमेंट होगा उसको पहले लिखना है। तो इसमें हम कै गो एलिमेंट माने थे, एम गो, और माथा पर क्या लगाना है तो इसमें जय गो एलिमेंट होगा पहलक्का में, तो पहलक्का में एन गो एलिमेंट था तो एम के पावर एन। यही उल्टा कभी पूछ दे कि बी से ए फलन कै गो होगा, तो याद रखिएगा नंबर ऑफ ए के पावर नंबर ऑफ बी। देखिए उल्टा आपको याद रखना है, बी से ए पूछे तो पहले नंबर ऑफ ए माथा पर नंबर ऑफ बी, अगर ए से बी पूछे तो नंबर ऑफ बी और तब माथा पर नंबर ऑफ ए। ठीक है, ये दोनों उल्टा formula आपको याद रखना है। ज्यादा खास करके यही पूछता है ए से बी में संबंध फलनों की संख्या, तो आपको याद रखना है नंबर ऑफ बी के पावर नंबर ऑफ ए, यानी बाद वाला जो सेट है उसमें जितना एलिमेंट है उसके माथा पर आपको छरपा देना है पहला वाला एलिमेंट का। एक छोटा सा उदाहरण पर हम आपको बताते हैं, मॉडल सेट में भी आपको इसे देखने को मिला था। एक दो तीन पहला सेट में एलिमेंट है, दूसरा में छह सात आठ एलिमेंट है, और आपसे पूछा फलनों की संख्या बताइए ए से बी में कितना बनेगा, तो formula देखिए ए से बी में मतलब बी के पावर लगा देना है आपको ई वाला, तो बी के देखिए बी में कै गो एलिमेंट है, नंबर ऑफ बी मतलब कै गो एलिमेंट, चार गो, और पावर लगाना है नंबर ऑफ ए मतलब पहला जय गो एलिमेंट रहे, तो पहला में तीन गो एलिमेंट है, यानी चार के पावर क्यू, चार गुने चार गुने चार, आप गुना करके आप खुद कमेंट जल्दी से कर दीजिए, और आपको पता है चार चौका सोलह चौका चौसठ, यानी कि इसका आंसर जो आएगा चौसठ आएगा। ठीक है, यही सवाल अगर बी से ए में पूछता तो आपका आंसर जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, आपको उल्टा लिखना होता तीन के पावर चार। ठीक है, उल्टा याद रखिएगा। तो खास करके आपको ए से बी में ही याद रखना है, बाद वाला के पावर पे चरपा देना है पहला वाला। ठीक है, जितना एलिमेंट इसमें है उसके पावर पर इसमें इसमें जो है उसको पावर पर छपा देना।
एक नंबर वाली बात है, नोट में आप जरूर याद रखेंगे। यही चीज जो भी नोट में बताएंगे उसको खास करके ज्यादा याद रखना है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव सवाल वहीं से बनेगा। सातवां नंबर देखिएगा टाइप्स ऑफ फंक्शन, यहां से भी आपका सवाल बनता है ऑब्जेक्टिव में ही, ये डायरेक्ट Formula से ही पूछ देता है। देखिएगा वन वन, वन वन या इंजेक्टिव फंक्शन इसको बोलते हैं, वन वन का ये चाहे इंजेक्टिव फंक्शन यानी एकाएकी या एकाएक फलन बोलता है। तो एकाएक फलन होने का कंडीशन समझिएगा, ये वाला एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू अगर लिया जाए और अगर वह एक्स वन बराबर एक्स टू है फॉर ऑल, इसको फॉर ऑल बोलते हैं, क्या पढ़ते हैं, फॉर ऑल, सभी के लिए, X one comma X two belongs to set A, कोई सेट ए है जिसमें जो एलिमेंट हम एक्स वन और एक्स टू लिए हैं, अगर एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू है और अगर एक्स वन बराबर एक्स टू आ जाता है तो उसको हम लोग वन वन फंक्शन बोलते हैं। तो आपको क्या याद रखना है, ये डायरेक्ट कंडीशन याद रखना है। आपसे पूछेगा कि बताइए चारों में से वन वन होने का कंडीशन कौन सा है, चाहे ऐसे दे देगा कि इतना ही जो फंक्शन अगर इतना है तो ये क्या है, वन वन है कि वन टू है, तो आपको याद रखना है ये वन वन का कंडीशन, ठीक है, इतना याद रखना है। दूसरा सवाल आपसे यहां बनता है कि ऑन टू, ऑन टू याद रखिएगा आच्छादक या आच्छादी, जिसको आप सर्जेक्टिव भी बोलते हैं। तो कोई भी मतलब फंक्शन जो है यहां पर गौर से देखिएगा, ऑन टू कब होता है, ऑन टू नाम से याद रखिएगा, ऑन टू कब हो तो एफ ए बराबर बी, ये डायरेक्ट आपसे कई बार क्वेश्चन बैंक अगर आप देखेंगे तो आपको ये मिलेगा, एफ ऑफ ए बराबर होना चाहिए बी, ये ऑन टू के लिए। यही इनटू के लिए क्या होता है देखिएगा, तीसरा, यही अगर आपसे इनटू करके पूछ दे, यानी तीसरा देखिए इनटू फंक्शन, तो इनटू में पूछे तो सबसेट लगाइएगा। देखिए अगर ऑन टू पूछे तो ये बराबर का साइन लगाइएगा, और ये देखिए ई ऑन टू में, और अगर इनटू हो तो इसको आप एफ ए सबसेट बी लगाइएगा। तो ये क्या है, इनटू की बात है। नाम से ही आप याद रखिएगा, ऑन टू और इनटू इंग्लिश में ही याद रखिएगा, बढ़िया से आपको याद रहेगा, ठीक है। और ये सवाल डायरेक्ट पूछे तो डायरेक्ट Formula ही पूछता है ऑन टू और इनटू से। उसके बाद चौथा देखिएगा वन वन और ऑन टू कब होता है, तो थोड़ा सा जान लीजिए वन वन ऑन टू उसको कब बोलते हैं, जब वन वन भी हो और ऑन टू भी हो। क्या क्या होना चाहिए, वन वन भी हो और ऑन टू भी। ये खास करके आपको इनवर्स निकालने में आगे चल के हम बताएंगे, इसका कोई जरूरत यहां से नहीं है, आपसे नहीं पूछता है, टेंशन मत लीजिएगा। अब यहां से आपको ये Formula याद रखना है। आठवां नंबर कंपोजिशन, कंपोजिशन आपसे पूछता है, जैसा कि आप सुने होंगे गॉफ और फॉग, जिसे दो फंक्शन आपको दिए हुए रहेगा, ठीक है, और आपसे पूछेगा गॉफ और फॉग, ये एक नंबर के सवाल में पूछता है। एक दो साल पहले अगर आप बैक करके क्वेश्चन बैंक देखिएगा तो आपको गॉफ और फॉग से सवाल दो नंबर वाला भी और एक नंबर वाला भी देखने को मिलेगा। तो गॉफ का मान अगर आप निकालना हो, मतलब जीओ एफ का मान, तो पहले आप जी लिखिएगा और इसको फंक्शन में बदल दीजिएगा, यानी अंदर में जी ऑफ एफ एफ एक्स। और अगर फॉग का मान पूछे तो एफ और अंदर में जी ऑफ एक्स लगातार। जैसे अगर मान लीजिए आपसे अगर ऐसे पूछा जाता एफ ओ एफ पूछे तो ऐसे ई वाला एफ रखिएगा और इसको फंक्शन में बदल दीजिएगा ऐसे करके, ठीक है। खास करके हम निकालना बाद में बताएंगे, लेकिन आपको यहाँ पर गॉफ को ऐसे लिखेंगे और फॉग को ऐसे लिखेंगे। क्वेश्चन हम आपको बताएंगे, दो नंबर वाला भी एक नंबर वाला भी बाद में, पहले आपको ये इतना याद रखना है। और यहां से ये सवाल आपसे ये सब्जेक्टिव में पूछा जाता है, यहाँ देखिए ये आपसे पूछा जा सकता है कि इन्वर्टिबल फंक्शन क्या होता है, व्युत्क्रमणीय फलन कब होता है। तो याद रखिए एफ इज इन्वर्टिबल यानी कि व्युत्क्रमणीय कब होगा, जब वन वन होगा और अन टू होगा, दोनों चीज होना चाहिए, वन वन भी होना चाहिए और अन टू भी होगा, तब उसको हम व्युत्क्रमणीय बोलते हैं। यानी कि आपसे यहाँ से इनवर्स निकालने के लिए एक ऑब्जेक्टिव सवाल पूछा जाता है, एफ एक्स बराबर कोई फंक्शन वाई है तो इसका अगर आपसे इनवर्स पूछे तो ऐसे कन्वर्ट कर दीजिएगा, एफ को इधर ले आइएगा तो ये एफ इनवर्स वाई और इधर आ जाएगा एक्स। ये जैसा कि Inverse Trigonometric Functions में भी आपको बताया था ना कि ऐसे करके याद रखिए साइन एक्स बराबर वाई होता है तो आपको बताया गया था एक्स बराबर साइन को उधर ले जाएंगे तो साइन इनवर्स वाई, ऐसा करके। सेम उसी तरह से एफ एक्स बराबर अगर वाई है तो हम एक्स का मान निकालें तो क्या हो जाएगा, एफ उधर जाएगा तो इनवर्स में एफ इनवर्स वाई बराबर एक्स हो जाएगा। इनवर्स निकालने में आपको काम करेगा, एक नंबर वाला सवाल जब बताएंगे उस टाइम, फिलहाल आपको ज्यादा इसमें याद नहीं रखना है। और लास्टली आपको ये देख लीजिए बाइनरी ऑपरेशन। बाइनरी ऑपरेशन में आपको द्विआधारी संक्रिया में से जरूर एगो सवाल पूछेगा। जैसे कोई एलिमेंट मान लीजिए ए जो है कोई कोई सेट है उसका एलिमेंट है, बी भी एक सेट है जो इसका एलिमेंट है, और ए ऑपरेशन बी, ए ऑपरेशन बी भी करेंगे अगर उस एस का एलिमेंट है तब उसको हम बाइनरी ऑपरेशन बोलते हैं। और इसमें आपको ज्यादा दिमाग यह नहीं लगाना है, बस आपको सवाल कैसा पूछा जाता है उस पर आप देखिएगा कि ए ऑपरेशन बी कोई एक formula आपको दे दिया जाएगा, कोई एगो formula आप लोग उसको दे दिया जाएगा कि A operation B A square plus B square, चाहे एलसीएम ए भी है, चाहे कुछ इस तरह से कोई formula दे देगा और आपको उसमें से पूछेगा एक ऑपरेशन दो निकालिए, दो ऑपरेशन तीन निकालिए, कुछ इस तरह से। तो बताइए इसका क्या आंसर होगा। बस आपको करना क्या है, ए का मान वन और बी का मान वन इस राइट इस वाला में बैठा देना है। तो यहाँ ए का मान वन और बी का मान टू। अब इसका आंसर बता दीजिए जल्दी से कमेंट करके क्या होगा, एक प्लस दो के स्क्वायर चार यानी कि पांच इसका आंसर आएगा। यही इसी में सवाल आपसे थोड़ा सा ऐसे पूछ सकता है कि ए ऑपरेशन बी अगर A square plus B square है, ये जरूरी नहीं कि यही formula, कुछ भी formula वो दे सकता है। और आपसे पूछा कि एक ऑपरेशन दो ऑपरेशन पांच का मान निकालिए, तो आंसर इसका जल्दी से कमेंट कर दीजिए। सबसे पहले आपको करना क्या है, एक ऑपरेशन दो निकालना है, मतलब एक ऑपरेशन दो यहां पर तो अभी आप निकाले थे तो कितना आया था पांच, यानी कि एक ऑपरेशन दो का मान पहले आप पांच लिख दीजिए, फिर ऑपरेशन छोड़ दीजिए और ये पांच आपका रहेगा। फिर पांच ऑपरेशन पांच कैसे निकालेगा, तो ए का मान यहां से तुलना करिए, पांच है, बी का मान क्या है पांच है, यानी कि इस formula में फिर से आपको पांच रख देना है, पांच के स्क्वायर प्लस पांच के स्क्वायर, पांच के स्क्वायर पच्चीस प्लस पच्चीस, आंसर जल्दी से कमेंट करिए कितना आएगा, पचास आप लोगों का आंसर होगा। तो ये सब अभी हम आपको जानकारी दे रहे थे, क्या आप लोग समझ गए होंगे कि ये सवाल निश्चित रूप से ऐसा पूछता है, कोई भी एक फंक्शन ऑपरेशन में दे देगा और आपसे इस तरह से एक ऑपरेशन दो या दो ऑपरेशन तीन या इस तरह से भी आपसे सवाल पूछा जाता है। कई बार ये सवाल आप लोगों को देखने को मिला होगा। जब हम आपके लिए ऑब्जेक्टिव सवाल लेकर आएंगे तो सारा सवाल बताएंगे कि कौन-कौन सा सवाल पूछा गया है और किस तरह के सवाल इस बार भी पूछा जाएगा। लास्टली आपको ये टॉपिक याद रखना है, ये समझ लीजिए कि बाइनरी ऑपरेशन में कम्यूटेटिव लॉ और एसोसिएटिव लॉ क्या होता है, ठीक है। क्रम विनिमय नियम क्या होता है, जैसे एक ऑपरेशन बी मतलब ए ऑपरेशन बी और बी ऑपरेशन ए दोनों का मान अगर बराबर आता है तो उसको हम लोग कम्यूटेटिव लॉ बोलते हैं, यानी क्रम विनिमय बोलते हैं। और अगर एसोसिएटिव का बोलते हैं, जैसे ए तीन गो तीन गो एलिमेंट है, जैसे ए, ए ऑपरेशन बी निकाले और तब जाके सी का ऑपरेशन के, या बी ऑपरेशन पहले सी निकाले तब ए का ऑपरेशन निकाले, अगर ये दोनों का मान बराबर है तो इसको हम लोग एसोसिएटिव लॉ बोलते हैं, यानी कि साहचर्य नियम बोलते हैं। एक बार फिर से, जैसे अगर मान लीजिए एक ऑपरेशन दो निकाले और अगर दो ऑपरेशन एक निकाले, दोनों बराबर है तो इसको कम्यूटेटिव बोलेंगे। और देखिए एक ऑपरेशन पहले दो निकाले, ठीक है, तब जाके ऑपरेशन तीन निकाले, और कोई लड़का क्या किया, पहले क्या किया, वो दो ऑपरेशन, दो ऑपरेशन तीन निकाल दिया, ठीक है, और तब जाके एक के साथ ऑपरेशन किया, दोनों का मान अगर बराबर आए तो उसको एसोसिएटिव बोलते हैं। ये आपको याद रखना था। तो रिलेशन फंक्शन में ज्यादा formula आपको जरूरत नहीं है, इतना ही formula आपको याद रखना है। और हम आपको बता दें लास्ट में एक छोटा सा सवाल, इसको आपको करना क्या है, याद रखने का एक ही तरीका है, दो तीन बार इसको सुनिए, दो तीन बार इसको देखिए और याद हो जाएगा। और हाँ, जब याद हो जाए तो एक आध बार लिख के भी आप देख लीजिएगा, जो जो नोट में हम बताएं उस चीज को आप जरूर याद रखिएगा। तो लास्ट में हम एक छोटा सा सवाल भी आप लोगों से पूछते हैं, देखते हैं कि आप लोग सही आंसर कमेंट कर पाते हैं या नहीं। ये सवाल आप लोगों के सामने में ये है, देखिएगा ध्यान से। एक सेट दिया हुआ है एक दो तीन और एक बी सेट दिया हुआ है चार पांच छह सात, ठीक है। और आप लोगों से पूछा गया है कि number of A cross B क्या होगा। बस आप छोटा सा सवाल है, number of A cross B क्या होगा। और एक और सवाल पूछता, पूछना है, ए क्रॉस बी में कितने एलिमेंट होगा ये बता देना है। और आपको बताना है ए से बी में कितने संबंध बनाए जा सकते हैं, कितने संबंध यानी रिलेशन की संख्या आप लोगों से पूछा गया। इसका आंसर आप हमें कमेंट करके जरूर बताएंगे। और आज के वीडियो को यहीं रोक देंगे। तो आज हम आपको रिलेशंस में इतना ही, आपका रिलेशन फंक्शन में इतना ही इंपॉर्टेंट formula है जो आपको हमेशा के लिए याद रखना है। फिर हम आपको inverse Trigonometric Functions का नेक्स्ट यानी कि part-2 में लेकर आएंगे। फिर हम आपको उसी तरह से मैट्रिक्स, डिटरमिनेंट, Differentiation, Integration सारा बता देंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। लाइक सर जरूर करिएगा। Thank you.